अस्सलामुअलैकुम, welcome to Naaz Academy Education. तो आज हम देखेंगे लोकवाणी हिंदी की दूसरी इकाई का दूसरा lesson, कलाकार का Explanation. कलाकार lesson के जो लेखक है राजेंद्र यादव, उनका परिचय है। जन्म यानी उनका, इनकी पैदाइश उन्नीस सौ उनतीस आगरा उत्तर प्रदेश में हुआ। मृत्यु यानी इंतकाल 2013 दिल्ली में हुआ। परिचय है राजेंद्र यादव जी सठोत्तरी पीढ़ी के जाने माने उपन्यासकार एवं साहित्यकार हैं। नई कहानी के नाम से साहित्य में अपनी नई विधा का सूत्रपात किया। उपन्यासकार मुंशी प्रेमचंद द्वारा 1930 में प्रकाशित साहित्यिक पत्रिका हंस का पुनः प्रकाशन अपने प्रेमचंद की जयंती के दिन 31 जुलाई उन्नीस सौ छियासी को प्रारंभ किया और अपने अंतिम समय तक पूरे 27 वर्ष तक जारी रखा। जो राजेंद्र यादव जी हैं वो हिंदी के जो लिटरेचर उन्होंने लिखी, यानी उन्होंने सनफ जो भी शुरुआत की लिखने की, तो उन्होंने उपन्यासकार जो है यानी जो राइटर, नॉवल के जो राइटर है मुंशी प्रेमचंद के ज़रिए 1930 में प्रकाशित यानी उस डायरी उसको सनफ को उन्होंने प्रकाशित पब्लिश्ड की और पत्रिका हंस का पुनः प्रकाशन अपने यानी जो पत्रिका जो था हंस उसे दोबारा प्रकाशित दोबारा पब्लिश्ड की गई। कब? प्रेमचंद जी की जयंती 31 जुलाई अठारह सौ छियासी को दोबारा पब्लिश करके शुरुआत की उसकी और उन्होंने 27 वर्ष तक इस को जारी रखा अपने आखिरी वक्त तक भी। प्रमुख कृतियाँ यानी जो राजे राजेंद्र यादव जी की जो मशहूर सनफ है जिसको ज़्यादा अहमियत मिली है, जहाँ लक्ष्मी कैद है, छोटे छोटे ताजमहल, किनारे से किनारे तक, ये सब कहानी के संग्रह है। सारा आकाश, शाह और मात तथा उखड़े हुए लोग, ये उपन्यास है यानी ये नॉवल है, आदि यानी वगैरह। गद्य संबंधी यानी जो इस पार्ट से जो संबंधी है क्या है देखते हैं। कलाकार कहानी का नायक बहुरूपिया एक श्रेष्ठ कलाकार है। वह अंत तक अपनी कला के प्रति ईमानदार रहता है। ढोंगी साधु का वेश धारण करने पर बहुरूपिया अपने उस रूप और वेश से ऐसा प्रभावित हुआ कि उसका मन भी एक त्यागी और बैरागी संन्यासी के समान सोचने लगता है। इस कहानी से प्रेरणा मिलती है कि कि हमें अपने व्यवहार के प्रति ईमानदार होना चाहिए। यानी इस पार्ट में बताया गया है कि जो कलाकार है, जो बहुरूपिया बताया गया, वो बड़ी बहुत अच्छी एक्टिंग करता है, अति उत्तम एक्टिंग करता है और वो अपनी कला के प्रति इतना ईमानदार रहता है कि ज़रा सा भी किसी को शक नहीं होता है कि वो ढोंगी बाबा है, जबकि वो ढोंगी रहता है लेकिन किसी को शक तक नहीं होने देता है। वो ऐसा वेश धारण करे रहता है बहुरूपिया कि उसके प्रति, उस वेश के प्रति सब प्रभावित हो जाते हैं उससे लोग और वो भी बिल्कुल साधु की तरह सोचने लगता है। और इस कहानी से हमें ये प्रेरणा मिलती है कि हमें कोई भी काम करते तो उसे ईमानदारी से करना चाहिए। हमें इस कहानी से ये शिक्षा मिलती है कि हमें अपना जो व्यवहार से जो काम है उसे ईमानदारी से करना चाहिए। तो शुरू करते हैं लेसन। बहुरूपियों के बारे में हम सब जानते हैं। इन लोगों का पेशा अब समाप्त होता जा रहा है। यानी जो बहुरूपिया है उसका पेशा अब ख़त्म हो रहा है धीरे धीरे। किसी समय रईस रईसों और अमीरों का मनोरंजन करने वाले बहुरूपिये प्राय हर नगर में पाए जाते थे। यानी कभी कोई वक्त में रईसों अमीरों का ये एंटरटेनमेंट किया करते थे बहुरूपिये। प्राय यानी अक्सर होता है, हर नगर में पाए जाते थे, यानी अलग अलग जगहों पे ये अपना ये दिखाया करते थे। ये कभी धोबी का रूप लेकर आते थे, कभी डाके का। हूबहू उसी तरह का व्यवहार करके ये प्राय लोगों को भ्रम में डाल देते थे। यानी बिल्कुल वो उन्हीं की तरह दिखते थे, कभी धोबी का रूप ले लेते थे तो कभी डाके का, लेकिन ज़रा सा भी फ़र्क नहीं। यानी डाके और का रूप लेते तो बिल्कुल उन्हीं की तरह दिखते थे और धोबी का रूप लेते थे तो बिल्कुल उन्हीं की तरह, या फिर किसी और का भी जो रूप लेते थे तो बिल्कुल उन्हीं की तरह दिखते थे। इसीलिए लोग भ्रम में आ जाते थे, यानी संदेह में आ जाते थे उनके इसमें कि ये असली है या फिर नकली, वो कंफर्म नहीं कर पाते थे और उनकी बातों में आ जाते थे। इनकी इसी सफलता से धोखा खा जाने वाले रईस उन्हें इन्हें इनाम देता था। यानी जो इनकी ये कामयाबी से जो धोखा खा जाते थे रईस, वो इन्हें इनाम दिया करते थे। उसी तरह के बहुरूपियों का एक रूप मैंने राजस्थानी लोक कथाओं में सुना था और मुझे वह अभी भी अच्छी तरह याद है। यानी उसी तरह के एक बहुरूपिये के बारे में बहुरूपिये के बारे में लेखक ने भी सुना था, जो कि राजस्थानी लोक कथाओं में उन्होंने सुना था, लेकिन वो अभी भी उसको याद है। लोक कथा क्या होता है, देखिए बचपन में बच्चे नानी या दादी से कहानियाँ सुनने के लिए ज़िद करते हैं, तो सुनी सुनाई तो उन्होंने वो लोक कथा हो गई, ठीक है। लगता है कि हम सब के भीतर कहीं ना कहीं उसी तरह का एक बहरूपिया बैठा है। का यहाँ बोल रहा है लेखक कि उस बिल्कुल उस बहुरूपी की तरह हम सब के अंदर एक बहुरूपिया है जो कहीं ना जो बैठा है कहीं ना कहीं हमारे अंदर, ठीक है।
एक बार एक बहुरूपियों ने साधु का रूप बनाया। सिर पर जटाएँ, नंगे शरीर पर भस्म, माथे पर त्रिपुंड, कमर में लंगोटी। यानी एक बार एक बहुरूपिया साधु का रूप बनाया था, उसके सिर पे जटाएँ थी, यानी उसके बाल बिल्कुल जुड़े हुए जटाएँ थे, नंगे सिर पर भस्म था और माथे पे त्रिपुंड यानी टीका लगाया था त्रिशूल का, तो और कमर में लंगोटी पहना था यानी धोती पहना था। उसके रूप में कहीं कोई कसर नहीं थी और वह संसार त्यागी साधु ही लगता था, यानी बिल्कुल हूबहू वो साधु लगता था, उसमें कोई ज़रा सा भी कोई फ़र्क नहीं था कि वो साधु नहीं लगे, बिल्कुल वो साधु दिखता था। उस नगर से बाहर बड़े से पेड़ के नीचे अपनी झोपड़ी तैयार की, यानी जो गाँव में वो गया उस गाँव में जो एक बड़े से पेड़ के नीचे अपनी झोपड़ी बनाई, बागीचा लगाया और बैठकर तपस्या करने लगा। बागीचा लगाया और उसके नीचे बैठकर तपस्या करने लगा। धीरे धीरे सारे नगर में यह समाचार फैलने लगा कि बाहर एक बहुत पहुँचे हुए महात्मा ने आकर डेरा लगाया है। यानी धीरे धीरे पूरे गाँव में यह खबर फैल गई कि दूर कहीं बाहर से एक बहुत पहुँचे हुए साधु या महात्मा आकर यहाँ रहने लगे, रहने लगा है। लोग उसके दर्शाने को आने लगे और धीरे धीरे चारों तरफ़ साधु का यश फैल गया। यानी लोग उसके दर्शन पाने के लिए आने लगे और धीरे धीरे ये बात चारों तरफ़ फैल गई कि साधु का जो यश था यानी जो खबर थी वो फैल गया। सारे दिन उसके यहाँ भीड़ लगी रहती थी, यानी पूरे दिन भर उनके यहाँ यानी उनकी झोपड़ी के सामने भीड़ लगी रहती थी। लोग कहते थे कि महात्मा जी के उपदेशों में जादू है और उनके आशीर्वाद से संसार के बड़े से बड़े कष्ट दूर हो जाते हैं। यानी जो लोग कहते थे कि ये जो साधु आए हैं उनके उपदेशों में जादू है और उनके आशीर्वाद से, उनकी दुआ से संसार के बड़े से बड़े जो परेशानियाँ हैं वो दूर हो जाएगी। अपनी इसी कृति से साधु को कभी कभी बड़ा आश्चर्य होता और मन ही मन वह अपनी सफलता पर मुस्कुराया जाता था, मुस्कुराया करता था। यानी जो साधु था वो कभी कभी बड़ा आश्चर्य होता था उसे सोचकर कि यानी वो हैरत में कभी कभी पड़ता था कि मन वो अपनी सफलता यानी अपनी कामयाबी पे इतना मुस्कुराता था कि मैं एक नकली साधु हूँ, फिर भी मुझे कोई पहचान नहीं पा रहा है। ठीक है। नगर के सबसे बड़े सेठ से जब किसी ने साधु का ज़िक्र किया तो वह अविश्वास से हंस पड़ा, बोला, ऐसे ढोंगी जाने यहाँ कितने आते रहते हैं। यानी जो नगर के सबसे बड़े पैसे वाले जो सेठ थे उनके सामने किसी ने साधु का ज़िक्र किया, यानी किसी ने बात की तो वो अविश्वास से हंस पड़ा, कहा उन्हें भरोसा नहीं हुआ और वो हंसने लगे। बोला, ऐसे ढोंगी जाने यहाँ कितने आते रहते हैं। और वह अपने कारोबार में लग गया और वह अपने काम पर ध्यान देने लगा। साधु का नाम चारों ओर फैलता जा रहा था। साधु कभी कभी सोचता कि अब फिर बहुरूपिया जीवन में लौटने में क्या रखा है।
यानी साधु कभी कभी सोचता था, जो साधु का जो नाम था पूरे और तो फैल चुका था। और साधु कभी कभी ये सोचता था कि पहले पहला जो मेरा काम था कि कभी इसका रूप धारण करके लोगों का मनोरंजन करना, कभी वो रूप दूसरा रूप धारण करके लोगों का मनोरंजन करना तो बोला उसमें क्या रखा है? अब उस कारोबार को उन्होंने मतलब वो अपने काम को छोड़ दिया। और साधु का जो रूप लिया था तो लोगों का लोगों से पैसे लेना, ठगना, वही अपना पेशा बना लिया था उस साधु ने। साधु ने अपना वेश इसे व्यवहार से बना लिया। क्यों ना इसी जीवन में अपनी ज़िंदगी लगा दी जाए, जैसे कि मैंने बताया उसी तरह। फिर उसका मन धड़कने लगता कि वह ज़िंदगी भर साधु बना रहा तो अपने असली पेशे के साथ बेईमानी करेगा। इस सोच विचार में उसके दिन निकलने लगे। यानी कभी एक दिन फिर उसका दिल धड़कने लगा ऐसी डर कि वो जो ज़िंदगी भर साधु बना रहा तो उसके असली पेशे के साथ बेईमानी करेगा ना, यानी उसका व्यवसाय था, उसका पेशा था कि रूप बदल कर मनोरंजन करना, उससे बेईमानी करेगा, वो ऐसा सोचने लगता है और इसी सोच विचार में उसके पूरे दिन निकलने लगते हैं। एक बार सेठ की पत्नी बहुत बीमार हो गई। दुनिया भर के इलाज कराए गए, वैद्य डॉक्टर बुलाए गए, लेकिन सेठानी की तबीयत ठीक ही नहीं हुई। एक बार सेठ की जो वाइफ थी, पत्नी थी उसकी, वो बहुत बीमार हो गए और दुनिया भर के इलाज यानी कराए। वैद्य से जो डॉक्टर थे, वैद्य यानी जो दवाई बनाने वाले, उनसे बहुत सारे डॉक्टर वगैरह सबसे उनकी इलाज चली, लेकिन वो उनकी तबीयत ठीक नहीं हुई। उसे लगता था कि वह अब नहीं बचेगी। मित्रों और शुभचिंतकों ने सलाह दी कि एक बार उस साधु को दिखा देने में क्या हानि है। हार कर सेठ तैयार हो गया। उसे लगता था, यानी जो सेठ की वाइफ थी, उसको लगता था कि अब मैं नहीं बचूँगी, यानी मैं मर जाऊँगी। तो उसकी दोस्त और शुभचिंतक यानी उसकी जो परवाह करने वाले लोग थे, उन्हें एडवाइस सलाह दिए कि तुम एक बार साधु को दिखा दो, उसमें क्या बुराई है। हार कर सेठ तैयार हो गया, यानी जो सेठ था हार मानकर तैयार हो गया। साधु ने जब दूर से सेठ को आते हुए देखा तो बहुत प्रसन्न हुए, यानी जो वो साधु ने, बहुरूपिये ने सेठ को दूर से आते हुए देखा तो बहुत खुश हुआ। नगर का सबसे बड़ा करोड़पति उसके यहाँ आ रहा था। आगे आगे सेठ और फिर डोली में बीमार सेठानी। उसके जाकर, उसने जाकर साधु के चरण पकड़ लिए। महाराज, जैसे भी हो सेठानी की जीवन दान दीजिए। यानी जो जो साधु था उसे दूर से आते हुए बहुत खुश हो गया कि साधु मेरे पास इस गाँव का सबसे बड़ा सेठ आ रहा है, करोड़पति इंसान आ रहा है। आगे आगे वो सेठ था, पीछे उसकी वाइफ की डोली थी सेठानी की। और जाते ही साधु के पैर पकड़ लिया और जो सेठ था वो उसके पैर पकड़ लिया और कहने लगा कि महाराज, मेरी जो वाइफ है सेठानी, उसको जीवन दान दीजिए। यह मेरे घर की लक्ष्मी है, यानी ये मेरे घर की लक्ष्मी है।
यानी उसका बहुत मूल्य है जीवन में सब उसके लिए। इसके कारण यह करोड़ों की संपत्ति आई है, यानी वो उसके लिए बहुत भाग्यशाली है और उसी की वजह से उसके घर में करोड़ों की संपत्ति आई थी सेठ की वाइफ सेठानी की वजह से। जिस दिन से इसने मेरे यहाँ पाँव रखा, यानी मेरे घर में कदम रखा, मैंने जिस काम में हाथ लगाया उसमें लाभ ही हुआ, यानी मैंने जिस काम में हाथ लगाया, शुरुआत की, उससे हमेशा फ़ायदा ही हुआ। अगर इसे कुछ हो गया तो मैं किसी काम का नहीं रहूँगा, यानी अगर वो कुछ हो गया सेठानी को, मर गई तो वो किसी काम का नहीं रहेगा, ऐसा सेठ बोलता है। साधु ने गंभीर चेहरा बनाकर डोली का पर्दा उठाया। सेठानी बीमार में बेहोश पड़ी थी। भगवान ने चाहा तो सेठानी सात दिन में ठीक हो जाएगी। उसने धुनी की चुटकी भर राख उसके ऊपर डाल दी। जो बहुरूपिया साधु था उसने गंभीर सा चेहरा बनाकर डोली का पर्दा हटाया और देखा कि सेठानी तो बेहोश पड़ी हुई है। तो उसने कहा, भगवान ने चाहा तो सेठानी सात दिन में ठीक हो जाएगी। उसने धुनी की चुटकी भर राख उसके ऊपर डाल दी, सेठानी के ऊपर, और कहा, डाल दी और फिर कहा, फिर रोज़ आने को कहकर अपनी आँखें मूंद कर समृद्धि में लग गया। यानी जो सेठ था उसको बोला कि उसे रोज़ लेकर आने के लिए कहा और फिर आँखें बंद करके ध्यान में जो साधु लोग करते हैं ध्यान, उसमें वो लग गया। सेठानी रोज़ आने लगी। संयोग की बात, धीरे धीरे उसकी तबीयत भी सुधरने लगी। सात आठ दिनों में उसकी बीमारी समाप्त होने लगी। सेठ को साधु पर घनघोर विश्वास हो गया और वह रोज़ उसके पास आने लगा। सेठानी ठीक हो गई, लेकिन सेठ रोज़ आता रहा। सेठानी रोज़ आती थी बाबा की झोपड़ी में और सहयोग की बात है कि यह ऐसी आश्चर्यचकित की बात थी कि उसकी सेठानी की तबीयत धीरे धीरे ठीक हो गई, सुधरने लग गई और सात आठ दिनों में उसकी बीमारी ख़त्म हो गई। सेठ को साधु पर घनघोर विश्वास हो गया, यानी उसे अटूट विश्वास हो गया कि अब बिल्कुल सच्चा साधु है और वह रोज़ उसके पास आने लगा। सेठानी की तबीयत ठीक होने के बावजूद भी वो रोज़ आता रहा। साधु उसे रोज उपदेश दिया करता, यह संसार माया है, धन का लोभ आदमी को आदमी नहीं रहने देता। जितना धन बढ़ता जाता है लोभ भी उतना ही बढ़ता जाता है। यानी साधु उसे रोज़ एक शिक्षा की बातें बताया करता था। यानी ये संसार जो है मोह माया है, धन का लोभ यानी धन के प्रति जो प्रेम होता है इंसान का, वो आदमी को आदमी नहीं रहने देता, आदमी से उसे अलग तरह एक अलग टाइप का इंसान बना देता है जो कि उसके पीछे सिर्फ पैसों के पीछे भागता है। जितना धन बढ़ता जाता है यानी जितनी दौलत होती जाती है उतना ही उसके पीछे इंसान भागने लगता है कि हम इतना करेंगे तो और होगा और होगा। इसके चक्कर में इसके चक्कर में मनुष्य पड़ जाता है, यानी संसार की मोह माया के जाल में फंस जाता है।
सच्चा सुख ध्यान का, धन का त्याग करने में है। इस माया मोह से उठकर भगवान के चरणों में ध्यान लगाने में ही सच्चा सुख है। सोना तो मिट्टी है और मिट्टी का मोह पाल कर आज तक किसी ने शांति नहीं पाई। धीरे धीरे साधु के उपदेशों का प्रभाव सेठ पर पड़ने लगा। यानी जो साधु से कहता था कि सच्चा सुख तो जो सच्ची दौलत है वो इसे सबको तैयार कर देने, यानी सबको छोड़कर, मोह माया को छोड़कर भगवान के चरणों में तुम ध्यान लगाने में ही सच्चा सुख है इंसान का। तो ऐसे उपदेश देता है साधु, कहता है कि सोना तो मिट्टी और मिट्टी को पाल कर कौन सा ज़िंदगी में सुख मिलने वाला है। तो इसी तरह जो सेठ रहती है साधु की बात का धीरे धीरे उस पर प्रभाव यानी असर करने लगता है। एक दिन साधु ने देखा कि घोड़ों, ऊँटों और बैलगाड़ियों का झुंड उसकी कुट्टी की तरफ चला आ रहा है। मन में संदेह हुआ कि लोगों को उसकी असलियत का पता तो नहीं चल गया और यह सरकार के आदमी उसे पकड़ने चले आ रहे हैं। यानी एक दिन साधु को है ना घोड़े, ऊँटों और बैलगाड़ियों का झुंड उनकी झोपड़ी की तरफ यानी कुट्टी की तरफ आता हुआ नजर आता है। तो उनके मन में एक संदेह यानी एक शक पैदा होता है कि कहीं लोगों को उसकी असलियत के बारे में तो पता नहीं चल गया और ये सरकार के आदमी पुलिस तो नहीं है जो इधर चले आ रहे हैं मुझे पकड़ने के लिए। वह अभी यही सोच ही रहा था कि देखा उस झुंड के आगे आगे वही सेठ है। सेठ पास आया, उसने साधु को प्रणाम किया। गाड़ियों, घोड़ों, ऊँटों से सोने चांदी के गहनों, मोहरों और जौहरों से भरे कलशे उतारे गए। यानी साधु अभी ये बात सोच ही रहा था कि उन्हें अचानक देखता है कि उस झुंड के आगे आगे वही सेठ है जिसे वो उपदेश दिया करता था, वही सेठ उसके आगे है। सेठ पास आकर साधु को प्रणाम किया। गाड़ियों जो थे, घोड़े, ऊँटों से सोने चांदी गहने मोहरों जो भी थे वो कलशे उतारे गए। देखते देखते कुट्टी के सामने ढेर लग गया। सेठ ने साधु के चरण पकड़ कहा, महाराज आपके उपदेशों से मुझे सच्चा ज्ञान प्राप्त हो गया और इस संसार से मेरा मन फिर गया है। झूठ कपट से मैंने जो धन कमाया है वह सब मैं आपके चरणों में रख रहा हूँ। इसका जो भी आप चाहे करे, गरीबों में बांट दे या फिर मंदिर बनवा दे, मुझे अपना शिष्य बना ले। यानी देखते देखते सब सामान का ढेर लग गया उसके कुट्टी के आगे। सेठ ने साधु के चरण पकड़ के कहा, यानी उसके पैर पकड़ के कहा कि महाराज आप जो उपदेश मुझे दिया करते थे, शिक्षा की बातें बताया करते थे, ज्ञान दिया करते थे, उससे मुझे आज मेरा मन इस संसार से फिर गया है, यानी अलग हो गया है। और मैंने जो भी धन कमाए थे झूठ कपट से, धोखा से, वो धन मैं अब छोड़ रहा हूँ, मैं आपके हवाले कर रहा हूँ, यानी आपके पाँव के नीचे चरण में रख रहा हूँ। इसका आप जो भी चाहे करें, यानी गरीबों में बांट दे, फिर मंदिर बनवा दे, मुझे अपना शिष्य बना ले, यानी आप मेरे गुरु हैं, मुझे अपना शिष्य बना ले। यानी वो शिक्षक था तो ये समझे कि मुझे विद्यार्थी अपना बना ले।
गंभीर होकर साधु ने उत्तर दिया, जिस धन को मैं तुझे त्यागने को उपदेश दे रहा हूँ, तू उसकी माया में मुझे क्यों फंसाता है? जो तेरे लिए मिट्टी है, वो मेरे लिए मिट्टी तो और भी पहले है, मैं इससे हाथ नहीं लगा सकता। यानी जो गंभीर होकर सोचकर साधु ने उत्तर जवाब दिया उसको कि जिस धन को मैं तुझे छोड़ने के लिए बोल रहा हूँ, तो मुझे उसको बोल रहा है कि तू उसे ले और अपनी मोह, मुझे संसार की मोह माया में क्यों फंसाना चाहता है, ऐसा साधु बोलता है। जो तेरे लिए मिट्टी है वो मेरे लिए तो तेरे से पहले मिट्टी है ना, क्योंकि वही उसको उपदेश देता है ना कि सोना मिट्टी है, तो इसीलिए वो बोलता है मिट्टी तो मेरे लिए और भी पहले है, मैं इसे हाथ नहीं लगा सकता। और सचमुच उसने धन नहीं लिया, समझा बुझाकर सेठ को लौटा दिया। महात्मा की इस महानता से सेठ की आंखों में आंसू आ गए। यानी जो साधु थे उन्हें सचमुच वो धन नहीं लिए, यानी जो भी सामान लाए हुए थे, कलशे वगैरह, सोने जवाहरों, वो सब नहीं लिए साधु ने, और समझा बुझाकर सेठ को घर भिजवा दी, घर भेज दिया। और महात्मा की इस महानता से सेठ की आंखों में आंसू आ गए। यानी जो साधु था उसकी इस महानता यानी इस सोच के बारे में सोचकर सेठ की आंखों में आंसू आ गए। अगले दिन जब सेठ आया तो उसने देखा कि साधु का कहीं पता नहीं है। इधर उधर खोजा, कहीं भी कोई नहीं था। इतने में ही किसी ने आकर उसके चरण पकड़ लिए, सेठ मेरा इनाम दे। अगले दिन जब सेठ मतलब आया उस कुटिए में तो साधु का कहीं पता नहीं था और वो इधर उधर बहुत उन्हें ढूंढे, फिर भी कभी किधर भी किसी का कोई पता नहीं था। इतने में ही किसी ने आकर उसके पर चरण पकड़ लिए, यानी कोई भी आकर, कोई भी उधर से आकर उनके पैर पकड़ लिए और बोला, सेठ मेरा इनाम दे। तो कैसा इनाम, तू कौन है? सेठ ने आश्चर्य से उस व्यक्ति को देखकर पूछा। यानी कैसा, सेठ कहने लगता है कि कैसा इनाम दूं मैं तुझे, तू कौन है? सेठ ने आश्चर्य से यानी हैरत से, हैरत अंगेज से पूछता है उस आदमी से कि तू कौन है, देखकर पूछा। कसूर माफ़ करना सेठ जी, मैं वही कल वाला महात्मा हूँ, मैं साधु मैं साधु वाधु कुछ नहीं हूँ, आपका सेवक बहुरूपिया हूँ। जब आप जैसे चतुर आदमी को मैंने धोखा दे दिया तो मुझे अपनी कला का बहुत बड़ा इनाम मिलना चाहिए। अपराधी भाव से बहरूपिया सिर झुकाए खड़ा था। यानी जो बहुरूपिया था, साधु था, वो कसूर माफ़ करना सेठ जी को ऐसा बोलता है और कहता है कि मैं वही कल वाला महात्मा हूँ, मैं साधु वाधु कुछ नहीं बल्कि मैं एक बहुरूपिया हूँ जो आपका सेवक है, और मैंने आप जैसे चतुर यानी इंटेलिजेंट बुद्धिमान आदमी को मैंने धोखा दे दिया तो मुझे अपनी कला का बहुत बड़ा इनाम मिलना चाहिए, ऐसा वो बहुरूपिया कहता है।
अपराधी भाव से उसे लगता है कि मैं एक अपराध किया हूँ तो उस वजह से वो सर झुकाए खड़ा रहता है उस सेठ के सामने। सेठ आश्चर्य के मारे आसमान से गिरा, फिर संभल कर बोला, इनाम तो मैं तुझे दूँगा, सचमुच तूने अपने काम में कमाल कर दिया, लेकिन एक बात बता, कल जब मैं अपनी सारी संपत्ति तेरे पास ले आया था तो तूने उसे क्यों नहीं स्वीकार किया? अगर तू उसे ले लेता तो आज तू सेठ होता, तुझे इस तरह इनाम मांगने की ज़रूरत नहीं रहती। सेठ यानी हैरत से पूछता है कि ये कौन था, साधु था, वो सोचने लगता है कि कौन है, इसलिए इसलिए बोला है कि आसमान से गिरा। फिर संभल कर जो बोलता है कि तुझे इनाम तो मैं दूँगा, लेकिन सचमुच तूने जो अपने कला का प्रदर्शन किया बहुत ही कमाल था। फिर वो बात पूछने लगता है कि कल जब मैं तुझे अपनी सारी संपत्ति, सारी दौलत दे रहा था तो तू उसे क्यों नहीं लिया, क्यों स्वीकार नहीं किया? अगर तू उसे ले लेता तो आज सेठ होता, तो तुझे इस तरह इनाम मांगने की ज़रूरत ही नहीं रहती। बहुरूपिया नम्रता से बोलता, बोला, सेठ जी यह बात मेरे मन में भी आई थी, इसी समय सारी संपत्ति लेकर आज मैं कहीं ना कहीं जा सकता था। फिर मैं, मेरे मन ने कहा कि यह गलत है, मैं संसार त्यागी महात्मा का रूप धारण किए हूँ, अगर ऐसा काम करूँगा तो रूप में खोट आ जाएगी। रूप को सच्चा रखने के लिए यह उचित है कि मैं इस संपत्ति को त्याग दूँ। सो सच्चे महात्मा की तरह मैंने उसे त्याग दिया। तो लगा कि अब मेरा काम पूरा हो गया, अब आप जो इनाम मुझे देंगे खुशी से ले लूँगा। बहुरूपिया बल्कि बहुत ही नरम आवाज़ से बोलता है कि सेठ जी, ये मेरे मन में भी ये बात आई थी कि मैं आपकी पूरी दौलत लेकर कहीं ना कहीं जा सकता था, लेकिन फिर उसने सोचा कि जो मैं काम कर रहा हूँ बहुरूपिये का, संसार त्यागी जो रूप मैंने धारण किया उसमें खोट आ जाएगी, अगर ऐसा मैंने काम किया तो मेरे रूप में खोट आ जाएगी। रूप को सच्चा रखने के लिए, यानी वो जो हमेशा काम किया करता था रूप बदलने वाला, कि कभी किसी और का रूप कभी किसी और का रूप, तो ऐसा जो रूप बदलता उसमें खोट आ जाती, तो उसका काम बिल्कुल बेईमान हो जाता ना, ईमानदार नहीं होता। तो बोलता है इसीलिए मैंने वो संपत्ति नहीं ली और मैंने भी उसे छोड़ दिया। और बोलने लगा कि अब मेरा काम पूरा हो गया है, जो आप मुझे इनाम देंगे मैं खुशी से ले लूँगा। और मेरी सेठानी की बीमारी? सेठ ने पूछा। उसमें भी मेरा कुछ नहीं है, वह तो आपका और सेठानी का विश्वास और सहयोग था। तो सेठ कहता है कि और मेरी सेठानी की बीमारी में क्या था कि तूने वो ठीक हो गई? तो बहुरूपिये ने कहा उसमें भी मेरा कुछ नहीं था, वो तो आपका और सेठानी का विश्वास था, बिलीफ था कि वो सहयोग था, यानी एक संयोग बोल सकते हैं कि इस वजह से हो गया।
तो वही बोला, बहुरूपिया अपनी तारीफ़ नहीं करता, बल्कि बोलता है वह एक संयोग था और आपका विश्वास था जिस वजह से वो ठीक हो गई। सेठ की समझ में सचमुच नहीं आ रहा था कि वह कैसा यह बहरूपिया है, जो करोड़ों की संपत्ति छोड़कर दो चार अशर्फियों के इनाम पर इतना प्रसन्न और संतुष्ट है। सेठ की समझ में कुछ नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी वो सोच रहा था कि ये करोड़ों की संपत्ति छोड़कर दो अशर्फियों, दो चार अशर कि बस ये दो चार अशर्फियों के लिए इतना खुश है और इसके दिल को सुकून है, इसीलिए यहाँ पर है। तो वही सेठ की समझ में बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो करोड़ों की संपत्ति छोड़कर दो चार अशर्फियों के लिए मांगने आया है और इसीलिए वो खुश है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। अगर कोई भी डाउट हो तो comment kijiye और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you for watching my video.